Amines Amines, amines इसने का बहुत ही important topic है That is distinction test Distinction test यूज किया जाते हैं Distinguish करने के लिए, 1 degree, 2 degree and 3 degree Amines को अभ अगर हमें कोई 1 degree Amines दिया है कोई हमें 2 degree और 3 degree Amines तो How Will Will Do Distinguish तो आंसर है कर्बाइल अमीन टेस्ट कर्बाइल अमीन टेस्ट में रियेजेंट होता है CHCl3 और KOH तो हम कोई भी प्राइमरी अमीन अगर लेते हैं RNH2 एड करते हैं CHCl3 और KOH देन प्रोड़क्ट विल बी RNC प्लस 3ACL प्लस 3H2O RNC एक foul-smelling compound होता है और ये तेस्ट दोनो टाइप के बाद दिरी में देते हैं ये अलिफाटिक भी देंगे और अरोमाटिक फॉर एक्सांपल पॉशन है मिथाइल अमीन ये CS3-NH2 और अमिथाइल अमीन ये CS3-NH CS3-NH-CH3 ये मिथाइलमीन कारवाइलमीन देगा तू डिएरी टेस्ट नहीं देगा similarly अगर हमें कोई अरमाटिक अनलीन दिया ये अरमाटिक अमीन और शाइद ये ही तू डिएरी अमें दिया है ये थ्री डिएरी दिया है तो वन डिएरी टेस्ट देगा 3 डिएरी टेस्ट नहीं देगा पर एक्सांपल CH3NH2 आमने एड़ किया 3 KOH CHCl3 पॉम होगा CH3NC 3KCl 3H2 अब अब तू डिगरी कोई अमीन है और त्री डिगरी अमीन है तो ये रियाक्शन वो नहीं देगा इन केस ऑफ अरमाडिक अमीन हमें ये एनिलीन NH2 अब यहीं पर कोई अगर 2 डिगरी अमीन है तो अगर 3 डिगरी अमीन है तब ये रियाक्शन वो नहीं देगा तो करवाइल अमीन डिस्टिंविश करेगा 1 को 2 से या 1 को 3 से दोनों ही अलिफाटिक और अरमाटिक ये टेस्ट देंगे अगर हम इसको अगर हम इसको HNO2 that is NaNo2 HCl 0 से 5 डिगरी C form करते हैं तो ये form करता है CH3OH एक अल्कोहल और अगर येही चीज़ हम अरृमाटिक अमीन में यूज करते हैं that is in case of अनिली, HNO2, same condition, NaNO2, HCL, जिसे हम डाय अजोटाइजेशन बोलते हैं, तो प्रोड़क्ट रनता है BDC, यह बेंजीन डाय जोनियम ग्लोगाई, तो इन जर्नल, अलिफेटिक अमीन, NaNO2 और HNO2, HCL, 0-5 degree Celsius में, अल्कोहल फॉर्म करेगा, वेरस, अरोमेटिक अमीन, HNO2, NaNO2, HCL की प्रेजेंस में, पैंजीन डाय जोनियम ग्लोराइट फॉर्म करेगा, Now, we will distinguish 1 degree. Vs 2 degree. Vs 3 degree. हमने 1 और 2 गभीो Scr carbolyamine test कर लेया Now, we are distinguishes between 2 & 3dg. Now, for example 1 degree is, R-NH2, 2 degree will be, R-N-H-R and 3 degree will be r-N-R-R अब इसके लिए एक टेस्ट है, that is Hinsberg test, Hinsberg test में हम रेते हैं Benzene Sulfonyl Chloride, that is Benzene SO2Cl, अब 1 डिगरी केस में 1H और Cl इसे रियाक्ट कर सकता है, 2 डिगरी केस में भी HCl के साथ रियाक्ट कर सकता है, पर because 3 डिगरी में कोई भी H present नहीं है, तो वो इसे रियाक्ट नहीं करेगा, meaning 3 डिगरी ये रियाक्शन शो नहीं करेगा, 2 डिगरी प्रोड़क्ट बनाएगा, और 1 डिगरी की प्रोड़क्ट बनाएगा, इन केस 1 डिगरी प्रोड़क्ट बनेगा, NH यहां से एक H हट गया, CL के साथ प्रोड़क्ट फॉर्म हुआ, SO2 और साथ में बेंजीन देगा, Similarly, 2 डिगरी में ये H इस CL के साथ रिमूफ हो गया, तो प्रोड़क्ट फॉर्म होगा, R and R, यहां से H और CL के साथ रिमूफ हुआ, SO2 और बेंजीन देगा, तो मिनि, 1 डिगरी ये रियक्शन शोओ करेगा, 2 डिगरी ये रियक्शन शोओ करेगा, 3 डिगरी ये रियक्शन शोओ नहीं करेगा, बट जो 1 डिगरी में प्रोड़क्ट बना, वो water soluble होगा, because of presence of this hydrogen, और इस केस में ये प्रोड़क्ट insoluble होगा, because of absence of hydrogen bonding, in this case, there is hydrogen bonding, hydrogen bonding present है, यहां पे hydrogen bonding present नहीं, तो overall 1 डिगरी और 2 डिगरी, हिंस बब टेस्ट देगा, 3 डिगरी हिंस बब टेस्ट नहीं शोओ करेगा, 1 डिगरी का प्रोड़क्ट, water soluble होगा, 2 डिगरी का प्रोड़क्ट, water insoluble होगा, तो overall distinction test हमारे 3 हुए, पहला हुए, कर्भाईलमीन टेस्ट, दूसरा हुए, reaction with nitrous acid, HNO2, तीसरा हुए, reaction, हिंस बब टेस्ट, हर एक का रिएजन पता होना चाहिए, that is CHCl3, KOH, इस केस में, HNO2, that is NaNO2, HCl, reaction condition, 0-5 degree Celsius, इस केस में, benzene, sulfonyl, chloride, 1 degree, ये test, चाहे वो अलिपाटिक हो, और अरोमेटिक, ये दोनों ही वो टेस्ट देंगे, बट 2 degree और 3 degree ये प्रोड़क्ट नहीं पॉर्म करेंगे, जनरल रियाक्शन होगा, RNH2, KOH, CHCl3, प्रोड़क्ट बनेगा, RNC, 3KCl, and 3H2O, HNO2, ये डिस्टिंग्विश करेगा, अलिपाटिक, वन डिगरी को, आरोमेटिक, वन डिगरी से, अलिपाटिक के केस में, अलकोहल पॉर्म होगा, अरोमेटिक के केस में, BDC form होगा, सल्फोनाई, वन डिगरी रियाक्शन शो करेगा, तू डिगरी रियाक्शन शो करेगा त्री डिगरी अमीन रियाक्शन शो नहीं करेगा वान डिगरी का प्रोड़क्ट बॉर्टर सॉल्यूबल होगा तू डिगरी का प्रोड़क्ट बॉर्टर इन्सॉल्यूबल होगा तो यही distinction test आते हैं जो exam में आते हैं आपको basic reactions उनके भी agent और कौन-कौन से group कौन-कौन से test देते हैं यह आपको learn करना है अबग अबग दिस्टिंशन टेस्ट पर following questions आते हैं तो questions है related distinction between first case methyl amine and N-dimethylamine अगला reaction है methyl amine and aniline third is ethyl amine and N-dimethyl ethane amine two degree amine and three degree amine तो अभी जो आपने पहले वीडियो देखी इसमें जितने भी reactions करवाएगे हैं distinction test करवाएगे हैं वो चारों ही in topics में use करेंगे अगर आप उडंग से देखेंगे तो आपसे यह questions solve हो जाएंगे Thank you